भारत में होली कत्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है होली कत्योहार हिंदू कलेंडर के अनुसार फालगुन मास की पोल्निमा के दिन मनाया जाता है होली रंगो और हसी का त्योहार है यह भारत का एक प्रमुक और पिरसिद्ध त्योहार है जो आज पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है रंगों कई हैत्योहार पारंपरिक रूप से दो दुनों तक मनाया जाता है होली कत्योहार कई अन्य देशों में भी बड़ी धूम दाम से मनाया जाता है जहां अलपसंक्यक हिंदू लोग रहते हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपको होली से जुड़े कुछ रोचक तत्य बताने जा रहे हैं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले मेरी छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे लोग एक दूसरे को रंग लगा कर इस पर्व को मनाते हैं फैक्ट नमर टू क्या आपको पता है कि होली की दिन एक दूसरे को रंग लगाने और गाना बजाने का सिलसिला दो पहर तक चलता है माना जाता है कि होली की दिन लोग पुरानी कड़वाहर्ट को भुला कर गले मिलते हैं और फिर से दोस्त बन जाते हैं फैक्ट नमर फ्री क्या आपको पता है कि भारती पंचांग के अनुसार फालगुन मास के पूर्णिमा को यानि होली के अगले दिन से चेत्र सुकल पिर्तिपदा का आरंब होता है और इसी दिन से नबबर्स का प्रारंब भी माना जाता है इसलिए होली का पर्व नबबर्स के प्रारंब और नबबर्स के आगमन का पिर्तिक है फैक्ट नमर फॉर क्या आपको पता है कि मतुरा में करीब 45 दिनों तक चलने वाले होली के त्योहार की सुरुआत बसंत पंचमी से ही हो जाती है यहां लट्थमार होली खेली जाती है जिसे देखने के लिए देश फैक्ट नमर फाइब क्या आपको पता है कि होली के त्योहार के साथ रंग कप से जुड़ा इस बात पर मतवेद है लेकिन इसी दिन स्री किष्ण ने पूतना का बद किया था जिसकी खुसी में गाव वालनों ने रंग उत सब मनाया था यह भी कहा जाता है कि स्री किष्ण गोपियों के साथ रासलीला की थी और दूसरे दिन रंग खेलेने का उत सब मनाया था फैक्ट नमर सिक्स क्या आपको पता है कि होली के त्योहार में रंग डालने से पहले लोग एक दूसरे पर धूल और मिट्टी मलते थे इसलिए इसे धूलेंडी कहा जाता था कहा जाता ह दूसरे में होली के अगले दिन धूलेंडी में सुबह के समय लोग एक दूसरे पर धूल और मुलताने मिट्टी सरीर पर लगाते थे जिसे धूल इस नान कहते थे फैक नमबर एट क्या आपको पता है कि आजकल होली के अगले दिन पानी में रंग मिला कर होली खेली आती है तो रंग पंचमी पर सूखा रंग लगाने की परंपरा रही है कई जगे इसका उल्टा भी होता है हाला कि होली का देहन से लेकर रंग पंचमी तक भांग अधी पीने की भी पड़ता है। फैक नमर 9 क्या आपको पता है कि रंगोओ का यह तीवर मुख्य रूफ से तीन दिनों तक मनाया जाता है। पहले दिन होली का देहन किया जाता है जिसले का देहन कहा जाता है। Fact number 10, क्या आपको पता है कि होली के त्योहार के दिन लोग अपनी दुस्मनी भुलाकर एक दूसरे को गले लगाते हैं और फिर से दोस्त बन जाते हैं Fact number 11, क्या आपको पता है कि गोविंदा होली यानि मटकी फोड होली महराष्ट में खेली जाती है इस दोरान रंगोत सब भी चलता रहता है Fact number 12, क्या आपको पता है कि तमिलनाडू में लोग होली को कामदेप के बलिदान के रूप में याद करते हैं इसलिए यहाँ होली को कामन पंडी गई, काम बिलास और काम दहनम कहा जाता है करनाटक में होली कत्योहार कामना हब्बा के नाम से मनाया जाता है इसी तरहें कि होली आंदरप्रदेश तेलेंगाना में भी मनाया जाती है Fact number 13, क्या आपको पता है कि होली के दिन भांग पीने का चलन भी सेकलो सालों से चला आ रहा है कई लोगों का मानना है कि भांग और ठंडाई के बिना होली अधूरी है Fact number 14, क्या आपको पता है कि भारत में होली का त्योहार बहुत ही धूम धम से मनाया जाता है होली भारत का सबसे प्राचीन पर्व है जो उत्सा के साथ मनाया जाता है Fact number 15, क्या आपको पता है कि पहले होली का नाम होली का या होला का था साथ ही होली को आज फगुआ धुलेंडी धोल के नाम से जाना जाता है इस त्योहार की एक प्रिसिद्ध कहावत है बुरा नमानो होली है एक दूसरे पर रंग डालने के समय लोग इस कहावत का अकसर प्रियोग करते हैं क्या आपको पता है कि प्रिसिद्ध मुस्लिम परेटक अल बरुली ने भी अपने एतिहासी की यात्रा संस इसमरण में होली कोट सब का बरणन किया है इसके साथ ही भारत की अनेक मुस्लिम कभियों ने भी अपनी रतनाओं में इस बात का उल्लेक किया है कि होली कोट सब केवल हिंदू ही नहीं बलकि मुस्लिम भी मनाते हैं क्या आपको पता है कि अकवर का जोदवाई के साथ तथा जहांगीर का नूर जहां के साथ होली खेलेने का बढ़न इतिहास में है अलवर संग्रालिय के एक चित्र में जहांगीर को होली खेलते हुए दिखाया गया है आपको पता है कि साथा के समय तक होली खेलने का मुगली अंदाजी बदल गया था साथा के जमाने में होली को एदे गुलावी या आवे पासी जिसे हिंदी में रंगों की बोच्छार कहा जाता था फैक्ट नमर्ट नैंटीन के आपको पता है कि मुगल बात्सा बहादूर साहा जफर के बारे में पिर्शिद्ध है कि होली पर उनके मंतरी उन्हें रंग लगाने जाया करते थे वही हिंदी साहित्य में कृष्ण की लिलाओं में भी होली का बिस्तार रूप से बढ़नन किया गया है फैक्ट नमर्ट नमर्ट क्या आपको पता है कि होली के अफसर पर मतुरा के ब्रंदावन में एदूती मटका समहारों का आयजन किया जाता है सम्हारों में दूद और मक्खन से भरा एक मटकी का मटका उंचाई पर बांद जाता है और लड़के मटके तक पहुँचने की जीतोड कोशिस करते हैं इस सम्हारों को जीतने वाले को इनाम भी दिया जाता है फैक्ट नमर 21 क्या आपको पता है कि एक दूसरे को रगने और गाना बजाने का सिलसिला दो पहर तक चलता है इसके बाद इसनान करके विसरम करने की बाद नए कपड़े पहन कर साम को लोग एक दूसरे के घर मिलने जाते हैं गले मिलते हैं और गुंजिया ये वो मिठाईया खाते हैं तो दोस्तो मेरी तरफ से होली की हार्दिक सुपकामना है आपकी होली मंगल में हो ऐसी मैं कामना करता हूँ होली से जुड़े ये रोचकत थी आपको कैसे लेके नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताना और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल लखें जै हिन जै भारत